आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। अब हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। वैसे तो देश में कई तरह के मुद्दे इस समय चर्चा में है, पर कुछ मुद्दे और विषय ऐसे होते हैं जिन पर चर्चा करना बहुत जरूरी है। जो मुद्दे सुर्खियों में नहीं होते पर निश्चित रूप से उनका प्रभाव बहुत बड़ा रहता है और प्रभाव उसका सबसे ज़्यादा होता है नकारात्मक, क्योंकि जब तक हम उन मुद्दों पर एक बेहतर निदान नहीं करेंगे, हल नहीं करेंगे, तब तक वो मुद्दे अमर बने रहेंगे और आने वाले समय में वो मुद्दे बढ़ बढ़कर इतने गंभीर हो जाते हैं कि फिर उनका समाधान करना संभव ही नहीं हो पाता है और संभव नहीं होता तो निश्चित रूप से वो मुद्दा आगे जाकर इस कदर व्यथित हो जाता है कि पूरी व्यवस्था को खराब कर देता है। जी, हम बात कर रहे हैं इस समय भिक्षावृत्ति पर। अगर हम भिक्षा की बात करें तो भिक्षा तो हमारे प्राचीन काल में जब गुरुकुल में शिक्षा होती थी, जब छात्रों को वेद का ज्ञान दिया जाता था, वेद पाठी व्यवस्थाएं वहां पर थी और तब जो बच्चे होते थे, जो छात्र होते थे, उनको भिक्षा वो लेते थे और भिक्षा के माध्यम से जब वो अपने गुरुकुल में आके जमा करते थे, उसके बाद वो उसी भोजन से वो अपना उस समय का जीविका को चलाते थे, यानी खान पान की व्यवस्था वही रहती थी और उनको भिक्षुक बोला जाता था, भिखारी नहीं, भिक्षुक। कि भिक्षुक और भिखारी थोड़ा सा अंतर है, जो एक विशेष उद्देश्य के तहत और एक विशेष काम के प्रति और विशेष एक व्यवस्था के प्रति जब भिक्षा लेते हैं तो भिक्षुक कहलाते हैं, पर जब वही भिक्षा भीख के रूप में दी जाती है, अपने आप को मजबूर बताते हुए, अपने आप को पीड़ित बताते हुए, तो वो भिक्षा भिक्षा नहीं बल्कि भीख कहलाती है और जो भीख मांगते हैं उनको भिखारी ही कहना पड़ता है। और वो जो भिक्षावृत्ति जो कभी प्राचीन काल में जो पेट पाठी लोग होते थे, जो प्राचीन काल में गुरुकुल होते थे, वहां पर एक व्यवस्था थी कि आपको अल, आपको अल्प व्यवस्थाओं पर रहना है, आपको अल्पाहारी बनना है और छात्रों के पांच लक्षणों को पूरा करते हुए आपको पढ़ाई करनी है। तो वो अलग व्यवस्था थी, पर हम देख रहे हैं लगातार देश में इस समय भिक्षावृत्ति व्यवसाय बन चुकी है। और एक समय होता था जब लोग मजबूरी में भीख भीख मांगते थे, पर आज के समय में भिक्षा एक व्यवसाय बन गया है, भीख मांगना एक व्यवसाय बन गया है। और उस समय तो वेद पढ़ने वाले छात्रों की टोली बनाकर भिक्षाटन करते थे और लेके आते थे, बाद में गुरुकुल में उसका बनाया जाता था, खाया जाता था। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज जो भिक्षा है वो भिक्षा नहीं, वो भीख हो गई है और मांगने वाले भिखारी हो चुके हैं और ये मजबूर नहीं है। कई लोग ऐसे हैं कि एक संगठित गिरोह के तहत यहाँ पर काम कर रहे हैं और गिरोह की तरह काम करते हुए यहाँ पर भिक्षा मांगी जा रही है, भीख मांगी जा रही है, बच्चों के द्वारा, बूढ़ों के द्वारा, विकलांगों के द्वारा, महिलाओं के द्वारा। और ये आलम आपको देश के किसी भी शहर में देखने को मिल जाएगा, किसी भी जिले में देखने को मिल जाएगा। आप क्रॉसिंग पर देखेंगे कि बाकायदा आपको महिलाएं बच्चों को लेकर वहां पर भीख मांगती नजर आएंगी और गाड़ियों को ठोकेंगी, कहेंगी, साफ करेंगी। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि भिक्षा का या भीख मांगने का एक व्यवसाय है, वो चरणबद्ध तरीके से है। उनकी भी इलाके बांटे गए हैं, उनकी व्यवस्था भी की गई है। इतना संगठित रूप से यहाँ पर भीख मांगना हो गया है कि एक व्यवस्था रखी गई है कि आपको मंदिर पे मांगना है, आपको विकलांग मर के मांगना है, आपको क्रॉसिंग पे मांगना है, आपको गाड़ी का शीशा साफ करते मांगना है, आपको बच्चे को गोदी में लेके मांगना है। और जो बच्चे हैं उनको बोला जाता है कि आप दौड़ दौड़ के गाड़ियों के पीछे दौड़ते रहे, चाहे भले ही उनकी जान क्यों ना चली जाए, वो गाड़ियों के पीछे दौड़ दौड़ के भिक्षा मांगते हैं, भीख मांगते हैं। और ऐसा आप देश में किसी भी जगह पे देख सकते हैं। और निश्चित रूप से बच्चे घायल भी होते हैं और फिर घायल होने के बाद अलग अलग व्यवस्था रहती है कि जिसकी गाड़ी से घायल होते है उसको पकड़ लिया जाता है, फिर उसको दबाव बना के उनसे कुछ पैसे की मांग भी की जाती है। ऐसी व्यवस्थाएं भी देखने को मिल रही हैं। और मैंने आपको बताया कि जो भीख मांगना है ना, इस समय देश में एक प्रकार से व्यवसाय बन चुका है। और अगर भीख नहीं देते हैं आप तो आपको गालियां भी देते हैं, कई बार हिंसक भी हो जाते हैं, बदतमीजी करते हैं, मारपीट तक पर उतारू हो जाते हैं। यहाँ तक कि एक गिरोह के माध्यम से ये लोग आपराधिक गतिविधियों को अंजाम भी देते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि लोग हमको भिखारी समझ के शक नहीं करेंगे और हम संगठित रूप से कोई ना कोई आपराधिक गतिविधि करते रहेंगे। और साथ ही साथ और साथ ही साथ गिरोह बना के जाते हैं और देखते हैं, रेकी करते हैं, बाद में उस वारदात को अंजाम देते हैं और फिर जाके उसी जगह पे आके भिखारी बन जाते हैं, जिससे पुलिस शक ना करे कि ये भिखारी भी वहाँ पर गए थे। और अपनी वेशभूषा से लेकर तमाम चीज़ें ऐसी बनाए रखेंगे, यहाँ तक कि पट्टी और खून तक ऐसा दिखाएंगे कि आपको लगेगा कि ये बहुत चोटिल हैं और इनको पैसा देना इनकी मजबूरी है, इनको अगर खाना मुहैया कराना है तो इनको पैसा दे दिया जाए थोड़ा सा, जिससे ये लोग खाना वाना खा पाए। पर मैं आपको बता दूं कि ये हमारी सोच है, ये हमारी दया है, ये हमारी मानसिकता है, ये हमारी मानवता है। पर ये मानवता जब भिखारी के रूप में हम देखते हैं तो भिखारी जिसको हम एक रुपये देते हैं, दो रुपये देते हैं, आज तो खैर एक रुपये दो रुपये कुछ पूछता ही नहीं है। अब अब भिखारी का जो स्तर है वो भी ऊपर बढ़ गया है। अब एक या दो रुपये कोई लेता ही नहीं है। आप एक रुपये दो, दो रुपये देंगे तो आपको ऐसी हीन भावना से वो देखते हैं कि जाने आपने कौन सा अपराध कर दिया हो।
और सबसे बड़ी बात यह है कि कुछ भिखारी तो आपको ऐसे मिलेंगे जो डिजिटल हो चुके हैं, और जो एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये वाली बात थी, अब वो पाँच रुपये, दस रुपये, बीस रुपये, यहाँ तक कि सौ रुपये पे आ चुकी है। और अगर हम एक भिखारी की औसतन अगर दिन की बात करें, कमाई की बात करें, तो दिन भर में वो पाँच सौ से सात सौ रुपये, हज़ार रुपये अर्जित कर लेता है। और अगर आप कम पैसा देते हैं तो यहाँ तक कि आपके मुंह पर भी फेंक के मर चले जाते हैं। और मैं आपको बताऊं कि सबसे बड़ी बात यहाँ पर है कि मैंने अर्जित की बात कही कि 500, 700, 800, हज़ार रुपये प्रतिदिन ये लोग कमाते हैं, मंदिर पर बैठ के, स्टेशन पर बैठ के, मस्जिदों के बाहर बैठ के। इसके अलावा जो आपके स्टेशन होते हैं, बस स्टैंड होते हैं, ट्रैफिक सिग्नल होते हैं, वहाँ बैठे रहते हैं। इसके साथ ही साथ ये लोग ये देखते हैं कि कहाँ पर कोई बाज़ार है जहाँ पर लोग जाते हैं, साथ ही ऐसे स्पॉट पर जाते हैं जहाँ लोग घूमने आते हैं, जहाँ पर युवा घूमने आते हैं, वहाँ पर अपने आप को बेहतर दिखाने के चक्कर में ये लोग मांगते हैं और वहाँ पर युवा भी एक अलग ही माया मानवता की प्रदर्शित करते हुए इनको पैसा देते हैं। और मैंने बताया कि कई ऐसे भिखारी रहे हैं जिनकी जब हम संपत्ति का आकलन किए हैं तो कोई एक परेल जैन रहे हैं जो कि मुंबई में बताए गए थे और कहा गया था कि परेल जैन भारत के सबसे अमीर आदमी हैं और मुंबई में इनके पास सत्तर लाख के दो फ्लैट हैं। यानी भिखारी बन के इन्होंने इतना पैसा अर्जित किया कि इन्होंने मुंबई में सत्तर लाख के दो फ्लैट अर्जित कर लिए। बड़ी चौंकाने वाली बात है। और तमाम तरह की यहाँ पर व्यवस्था यह है कि कि बच्चों को यहाँ पर भिक्षावृत्ति के लिए उकसाया जाता है और उनको बंधक बनाया जाता है। बच्चे यहाँ पर आप देखेंगे तो कभी ट्रैफिक सिग्नल पर देखेंगे, यहाँ तक कि भिक्षावृत्ति केवल ट्रैफिक सिग्नल और जिलों तक सीमित नहीं रहती है, वो भिक्षावृत्ति परिवहन व्यवस्था में भी लागू हो गई है। यानी कि ट्रेन में आप देखेंगे वहाँ पर ही भिखारी गाना सुनाते हुए और तबला बताते हुए और अलग अलग निकलते हुए और और टहलते हुए अब अपने बाल बच्चों के साथ आकर और आपसे भीख मांगते हैं। और अगर औसतन एक डिब्बे में 200 लोग हैं, क्योंकि जनरल के डिब्बे में व्यवस्था ऐसी ही होती है, और अगर 50 लोग भी एक एक दो रुपये दे दिए तो उनके उस समय सौ से दो सौ रुपये तैयार हो जाते हैं। और एक टारगेट लेके चलते हैं। मैंने आपको बताया ना कि एक इलाके इनके सेट होते हैं और टारगेट लेके चलते हैं कि किस इलाके में हमको किस तरह से भीख मांगनी है। और जो आंकड़ा निकल के आता है वो आंकड़ा निकल के आता है कि ट्रेनों के माध्यम से वो भिखारी एक दिन में एक से दो हज़ार की कमाई कर लेते हैं। दिखने में भिखारी ऐसे रहेंगे, उनका पहनावा ऐसा रहेगा कि आपको भी तरस आएगा, पर अंधे की एक्टिंग करते हुए, अंधे का नाटक करते हुए वो आपसे पैसा ले जाएंगे। और आप मानवता बस, क्योंकि हिंदुस्तान जो देश है वो मानवता का देश है और यहाँ पर कहीं ना कहीं मानवता पनपती रहती है। और जब हम किसी गरीब मजबूर को देखते हैं तो अनायास ही अपने जेब की तरफ हाथ डालते सोचते हैं कि बड़ा पैसा भली ना पर अगर एक या दो रुपये या पाँच रुपये हमारे जेब में पड़ा रहे तो इन गरीब को दे दें कि ये मजबूर हैं। पर वो मजबूर नहीं होते हैं, वो संगठित हैं और एक गिरोह की तरह काम कर रहे हैं, एक गिरोह के रूप में काम कर रहे हैं। और ये गिरोह भी कोई विशेष आदमी द्वारा, व्यक्ति द्वारा चलाया जाता है।
और यहाँ पर भी सबसे बड़ी बात यह है कि पैसा लाया जाता है, उसके बाद पैसे यहाँ पर जमा किया जाता है, जमा करने के बाद सबको उनकी रोजंदारी दी जाती है। यानी कि वो गिरोह इन भिखारियों को अपने यहाँ नौकरी पर रखे हुआ है, यानी नौकरी पेशा भिखारी हैं, इनको आप हल्का नहीं ले सकते हैं। और इनकी एक आमदनी तय की है, इनको इतना पैसा दिया जाएगा, इतना पैसा लेके आएंगे। और सबसे बड़ी बात है कि आप वहाँ पर कुछ ऊंच नीच भी नहीं कर सकते हैं। इस गिरोह के सदस्य होते हैं, जो सक्रिय सदस्य होते हैं, वो लगातार अपने भिखारियों पर नज़र भी रखते हैं, फ्लाइंग स्क्वाड की तरह, कि देखते रहते हैं कि कितना पैसा लिया गया और कितना पैसा वहाँ जमा किया गया। कई फिल्मों में भी देखा होगा, हालांकि फिल्म कल्पना से परे होती है, कल्पना ही होती है, पर कुछ सच्चाई तो उनमें होती है और लगातार इस तरह से बताई जाती है। और कुछ Bollywood मूवीज इस पर और मूवी बनी हुई है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ग्रामीण क्षेत्रों में आटा मांगा जाता है, गेहूं मांगा जाता है और उसको बेच दिया जाता है। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो कि शनि शनिवार के दिन तेल की मांगा जाता है, वो भी भिक्षा के रूप में मांगा जाता है इस, और बड़ी मात्रा में उसको एकत्र कर लिया जाता है। और अगर हम बात करें कि किस तरह से एक व्यवस्था बना यहाँ पर बनाई गई है कि हमको किस तरह भीख लेनी है, यहाँ पर ऐसे विषयों का चयन किया जाता है कि अगर आप किसी मुस्लिम जगह पर जा रहे हैं तो वहाँ पर आपको अल्लाह अकबर बोल के और जो मुस्लिम संवाद करके वहाँ भिक्षा मांगनी है। और अगर आप किसी हिंदू क्षेत्र में जा रहे हैं जहाँ हिंदू कॉलोनी है तो वहाँ पर आपको भगवान का नाम लेकर वहाँ पर भिक्षा मांगनी है। ये भी इनको ट्रिक सिखाई जाती है कि आपको किस तरह भीख मांगनी है। और इतने ट्रेंड इनको किया जाता है कि आदमी की शक्ल देख के, उसका व्यवहार देख के, उसके जो उसकी जो है कटकाठी है, उसका तरीका है, कपड़े पहनने का तरीका है, और जो धर्म के प्रतीक है, धर्म प्रतीक देख के भी ये लोग भीख मांगते हैं। अगर कोई कलावा बांधे तो हिंदू पहचान करके उसको भगवान के नाम पे भीख मांगते हैं। और जब जब वो टोपी लगा रहता है और उनको लगता है कि मुस्लिम धर्म से है तो उसको अल्लाह के नाम पे भीख मांगते हैं। और आजकल कहा ही जाता है कि अल्लाह के नाम पे और मुस्लिम धर्म के नाम पे और भगवान के नाम पे दीजिए। तो एक मैंने कहा ना, एक विकसित मानसिकता के तहत यहाँ पर काम किया जाता है। और यहाँ पर संगठित, मैंने इसलिए शब्द इसलिए कहा कि यहाँ पर संगठित है इलाके के माध्यम से, विषयों के माध्यम से, जगह के माध्यम से और अपने चरण के माध्यम से। चरण मैं बताया आपको कि चरण बुजुर्ग वाला चरण, इसके बाद जवान वाला चरण, उसके बाद बच्चों वाला चरण, उसके बाद महिलाएं जो बच्चों को लेकर भीख मांगती है और लोगों से कहती है कि बच्चे को खाना खिलाना है, दूध पिलाना है और इसके लिए कुछ दे दीजिए, बच्चा सुबह से भूखा है, और लोग मानवता बस पैसे दे देते हैं। और हम देख रहे हैं कि लगातार इस तरह की जो सक्रियता है वो देश में हो रही है। और अगर हम एक आंकड़े की बात करें कि एक आकलन कि 2011 में हमारे देश में लगभग लगभग चार साढ़े चार लाख के लगभग भिखारी थे, ये आकलन है। और अगर आज एक आकलन की बात करें तो लगभग लगभग दस लाख से ज़्यादा भिखारी इस समय हमारे देश में हैं। और सबसे बड़ी बात है ये संदिग्ध हैं।
अधिकार से अगर हम बात करें तो संदिग्ध इनके पास ना कोई पहचान पत्र होगा, ये कहाँ से आए हैं, कहाँ से कहाँ से निर्वासित, यहाँ के भी हो सकते हैं और ये दूसरे पड़ोसी मुल्कों के भी हो सकते हैं, पर इनकी पहचान कोई होती नहीं है। हम बात तो करते हैं व्यवस्थाओं की, हम बात करते हैं खुफिया एजेंसियों की, पर जब इनकी पहचान की बात आती है तो खुफिया एजेंसी इनसे पूछना ही नहीं चाहती है कि ये किस देश से आए हैं, कहाँ से आए हैं, इनके पहचान क्या है, ये कहाँ से, और सरकार के पास इनके कोई आंकड़े ही नहीं है। आंकड़ा होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि जब तक आप आंकड़ा ही नहीं रखेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि भिखारी की व्यवस्थाएं क्या है। और, और हालांकि सरकार अपने अलग काम कर रही है, अब सरकार भी इन भिखारियों को पुनर्वासित करने का प्रयास कर रही है और सरकार की कोशिश है 2025 तक हम इन भिखारियों को पुनर्वासित करें। अगर हम उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले की बात करें, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र है, वहां पर एक संस्था द्वारा एक कार्यक्रम वहां पर आयोजित किया जा रहा है लगातार, और कहा जा रहा है 2024 तक वहां के भिखारियों को पुनर्निर्वासित किया जाएगा और उनको रोजगार परक प्रशिक्षण दिया जाएगा, और जिससे वो समाज की मुख्य धारा में आ सके, तो भिखारी ना रहें बल्कि रोजगार करके पैसा कमाएं और अपने आप को एक स्वाभिमान पूर्वक जीवन जीने के लिए मजबूत करें। और यही बात दिल्ली में भी चल रही है। दिल्ली में भी लगातार कई तरह की योजनाओं द्वारा सरकार का प्रयास यह है कि भिखारियों को पुनर्विस्थापित किया जाए और उनको रोजगार परक परीक्षण दिया जाए और उनको रोजगार सिखाया जाए और पैसे कमाने का उनको तरीका बताया जाए, जिससे वो भीख ना मांगे, भिक्षावृत्ति जैसे खराब व्यवसाय में ना पड़े। कि व्यवसाय मैं बोलूंगा अपने माध्यम से कि व्यवसाय आज हो चुका है। और पर तब भी हम देख रहे हैं, अभी हम अगर राजधानी लखनऊ की बात करें तो यहाँ पर योगी सरकार का एक आदेश था, लखनऊ नगर निगम में यहाँ पर शुरुआत की गई थी, कहा गया था लखनऊ नगर निगम में आप भिखारियों को चिन्हित करिए, उनको आप बेहतर तरीके से जीवन जीने का तरीका सिखाइए, उनकी काउंसलिंग करिए, काउंसलिंग करने के बाद उनको रोजगार के कुछ साधन बताइए। कोई अगर दुकान खोलना चाहते हैं, कोई अन्य कोई काम करना चाहते हैं तो उनकी मदद करिए, प्रोत्साहित करिए, और जिससे कि वो भिखारी का जीवन छोड़ के और समाज के मुख्य धारा में आए और स्वाभिमान पूर्वक जीवन जिए, और इसके लिए प्रयास किए जाए। पर जब अगर हम बात करें भिखारी, तो भिखारी इस चीज़ में आने को, जो भिक्षा मांगने वाले लोग हैं वो इस तरफ आने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो कुछ उन अगर 100% में भिखारियों की बात करूंगा तो उनमें केवल 10% लोग ही आपको ऐसे मिलेंगे जो कि वास्तव में विकलांग या मजबूर हैं, कि उनकी भिक्षा मांगना ही उनकी मजबूरी है, अगर उनको अपनी ज़िंदगी को चलाना है। पर 90% लोग ऐसे होते हैं जिनके साथ कोई मजबूरी नहीं है, जो पूर्णतः स्वस्थ हैं, जो पूर्णतः अपने बच्चों को लेके जा रहे हैं, जो पूर्णतः रोड पर दौड़ रहे हैं, जो पूर्णतः रेलवे स्टेशन में चल फिर रहे हैं, उनको कोई समस्या नहीं है। पर फिर भी उनने भिखारी जैसे व्यवसाय को, यानी भिखारी बनना ज़्यादा मुनासिब समझा और भिक्षावृत्ति को अपना लिया और इस गिरोह में, जो संगठित गिरोह वाला व्यवसाय में शामिल हो गए। मैं आपको फिर बता रहा हूं अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से कि अब ये अलग अलग नहीं बचा है, अब भिखारी की जो व्यवस्था है, जो भिक्षावृत्ति है, अब ये हो गई है आपकी भीख मांगना हो गया है व्यवसाय। और यहाँ पर व्यवसाय किसी व्यक्ति और गिरोह के माध्यम से हो रहा है। यहाँ पर लोग भर्ती किए जाते हैं और बताया जाता है यहाँ पर इलाके चिन्हित होते हैं, यहाँ पर ठिकाने दिए जाते हैं रहने के लिए, यहाँ पर उनको रोजंदारी दी जाती है और जिसके माध्यम से वो भीख मांगते हैं और अर्जित करते हैं। और सबके इलाके तय होते हैं, ट्रैफिक सिग्नल पे मांगना है कि रोड पे मांगना है कि दौड़ के मांगना है कि बच्चे के साथ मांगना है, छोटे बच्चे के साथ मांगना है कि बुजुर्ग के रूप में मांगना है कि अंधे बन के मांगना है कि गाड़ी ट्रेन में मांगना है। और अभी फिलहाल ये व्यवस्था दो परिवहन के दो साधनों में तो हम देखते ही देखते हैं, ट्रेन में भी देख लेते हैं और अमूमन कभी कभी बस में भी देख लेते हैं। हालांकि वायुयान में अभी ऐसी व्यवस्था नहीं आई है क्योंकि एंट्री ही नहीं हो सकती है। तो अभी जो परिवहन के दो साधनों में तो हम देख लेते हैं कि भिक्षा मांगना जाता है, भीख मांगने लोग चले जाते हैं, पर ये भीख मांगना जो आज एक संगठित व्यवसाय बन गया है, इसको खत्म करने के लिए कदम, कठोर कदम उठाने बहुत जरूरी है। जब तक हम कठोर कदम नहीं उठाएंगे तब तक इस भिक्षावृत्ति की प्रथा को खत्म नहीं कर पाएंगे। प्रथा बोलेंगे, प्रथा से बोलेंगे कि जो एक बार इस प्रथा में आ जाता है तो निश्चित रूप से उसका जो रुझान होता है वो काम करने की तरफ नहीं रहता है। और यहाँ पर मैंने आपको बताया, पहले मैं आपको बता चुका हूं कि संदिग्ध लोग भी इसमें आ रहे हैं, ऐसे लोग भी आ रहे हैं जिनकी कोई पहचान ही नहीं है, जो इस देश के निवासी ही नहीं है। और मेरी इस कार्यक्रम के माध्यम से देश की तमाम खुफिया एजेंसी को कहना है कि आप चिन्हित करिए, आप इनकी पहचान करिए, कौन है, कहाँ से आए हैं और किस तरह करते हैं। क्योंकि कई बार देखा जाता है कि ट्रेनों के किनारे तमाम तरह की झुग्गी बस्ती बनी हुई है और वहां पर ये भिखारी निवास करते हैं, अलग अलग जगह पर निवास करते हैं, गंदी तरीके से निवास करते हैं और बाद में माना जाता है कि कई तरह की आपराधिक गतिविधियों में इनका हाथ रहता है, पकड़े जाते हैं, कभी किसी गिरोह के रूप में और कभी किसी गिरोह के रूप में। तो ये संगठित हैं और एक काम कर रहे हैं और इस समाज को नुकसान ही पहुंचा रहे हैं एक अलग प्रथा के माध्यम से, और समाज को नुकसान दे रहे हैं क्योंकि ये पुनर्निर्वासित होना चाहते ही नहीं है। तो इनके लिए मेरा मानना यह है कि कठोर कदम उठाए जाएं, एक धारा बनाई जाए, अधिनियम बनाए जाएं, कानून बनाए जाएं, जिससे कि ट्रैफिक सिग्नलों पे, बसों में, ट्रेनों में, चौराहों पे, मंदिरों में इस तरह की जो जो प्रकृति है, जो भिक्षावृत्ति है, उसको खत्म किया जा सके। हालांकि कई मंदिरों में, कई मस्जिदों में, कई जो धार्मिक स्थलों पर वहाँ लिखा रहता है कि भिखारियों को खाना देकर, भिखारियों को पैसा देकर वहाँ पर भिक्षा को बढ़ावा ना दे, पर लोग मानते नहीं कि हिंदुस्तान मानवतावादी देश है और यहाँ के लोग मानवता के रूप में जब किसी गरीब मजदूर को देखते हैं तो अपने आप को उच्च समझते हुए उसको दो या पाँच रुपये या दस रुपये दे देते हैं। पर आपका दो पाँच दस रुपये ही उनको बढ़ावा देता है और बढ़ावा देता है भिक्षावृत्ति की इस प्रथा को। तो इस कार्यक्रम के माध्यम से मेरा सरकार से यही अनुरोध है कि आप इस विषय को हल्का मत समझें, आप इस विषय को कमजोर मत समझें। ये विषय बहुत संवेदनशील है क्योंकि आने वाले समय में जब लगातार इस तरह भिखारी बढ़ते जाएंगे तो आने वाले समय में इस समस्याओं को बढ़ावा भी देंगे और साथ ही साथ आपराधिक गतिविधियों में बड़े बढ़ोतरी भी होगी। और ये कहाँ से आए हैं, इनके पहचान पत्र क्या है, कैसे है, क्या ये पुनर्निर्वासित हो सकते हैं, क्या इनके लिए रोजगार पर साधनों के माध्यम से, कार्यक्रम के माध्यम से इनको दोबारा समाज की मुख्यधारा में लाया जा सकता है, इसके प्रयास भी करने पड़ेंगे। और जो नहीं आते हैं उनके साथ कठोरता पूर्वक आपको कदम उठाने पड़ेंगे, उनके साथ कठोरता पूर्वक आपको व्यवहार करना पड़ेगा, तभी तभी आने वाले समय में एक खराब जो प्रथा है इसको हम खत्म कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो व्यवस्था है वो सामाजिक संस्थाओं से भी उम्मीद हम रखते हैं और साथ ही साथ उम्मीद हमको सरकार से भी है, देश की जो भी सरकार है, राज्य सरकार है, केंद्र सरकार है। मेरा मानना है कि भिक्षावृत्ति की इस प्रति को, जो प्रवृत्ति है इसको ख़त्म किया जाए। जो मजबूरी बस करते हैं उनकी बात थोड़ी सी हम ध्यान, पर वो भी सौ में से केवल दस प्रतिशत है जो कि सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से या शारीरिक रूप से कमज़ोर है, विकलांग है, वही भिक्षावृत्ति करते हैं। बाकी नब्बे परसेंट ऐसे हैं जो कि शारीरिक रूप से मजबूत हैं, वो केवल एक संगठित गिरोह की तरह भिक्षा मांग रहे हैं, भीख मांग रहे हैं और लोगों को भ्रमित कर रहे हैं, गालियां बकते हैं और आपराधिक गतिविधियों को अंजाम भी देते हैं। कौन है, कहाँ से आए हैं, कोई पहचान नहीं, और अवैध रूप से रेलवे किनारे, पटरियों के किनारे रहते हैं। और ये व्यवस्था आपको हर जिले में रेलवे के जो पटरी होती है उनके किनारे आपको दिख जाएगी। और हमारा समाज आज भी इन लोगों को देखता है, मानवता रूप, मानवता बस पैसा देता है, सरकार ध्यान नहीं देती है। पर आने वाले समय में ये स्थिति और विकराल होगी, क्योंकि आने वाले समय में अवैध रूप से रह रहे निवासी जनसंख्या तो बढ़ाएंगे बढ़ाएंगे, साथ ही तमाम तरह के संगठित अपराध को भी बढ़ावा देंगे। तो आज की चर्चा में इतना ही, मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।